नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ टोडे निउस और मैं हूँ आपके साथ कंचरन मुझफवर नगर की एक अंतराश्ची इस्तर की महिला खिलाडी ने रश्टे के फूफा पर 6 साथ से ब्लैक मेल कर रेप करने का रूप लगाते हुए पुलस प्रश्रासन से इंसाफ की ग लेते हुए तीन लोगों के खिलाफ नामचेत रिपोर्ट दर्व कर आगी की कारवाही शुरू करती है जरसल मामला मुझफवर नगर का है जहां एक अंतराश्ची स्तर की सॉफ्ट बॉल महिला खिलाडी ने अपने ही रश्टे के फूफा पर 6 साल से ब्लैक मेल कर रीप करन लोग 6 साल से ब्लैक मेल का लगातार यौन शूशिन कर रहा है वरोध करने पर उसे सोचल मीडिया पर वारल करने की धंकी देते हैं अब इन लोगों ने मेरी फोटो को सोचल मीडिया पर वारल कर दिया है मैं चाते हूँ कि इन 6 सालों के दौरान जिन पर रस्तितियों उसे मैं गुजरी हूँ इन्हें सक्से सक्त सगा हुनी चाहिए वहीं चेत्रादीकारी ने बताया कि प्रतम सूचना का धार पर FIR दर्ट कर दी गई है सभी तत्यों की जाच की जाएगी उसके बाद विधिक कारवाही की जाएगी अभी इसमें कोई गिरफतारी नहीं की गई है पहले उसका 164 में बयान होगा उसके बाद जाच में जो भी तत्य सामने आएंगे कारवाही की जाएगी महिला खिलाडी ने बताया है कि चार पास साल से वे एक दूसर से परिचित है शादी का जहां सादेकर उसके साथ घटना की गई है सबी दत्यों के अधार पर कारवाही की जाएगी तीन लोगों के खिलाफ मकुदमा दर्ज किया गया है एक महिला भी है जो परिवार सही है जिसका उसने बता दिया उसका इसमें इस घटना से कोई नदाना नहीं है मैं एक नैशनल लेवल प्लेयर हूँ मैंने शोफट बोल में All इंडा लेवल खेला हुआ है मेरे साथ बहूत गलत हुआ आध जो अभड मेरे हूपपा लगते हैं उन्होंने मेरे साथ रेड किया छे साल पहलों ने मेरे साथ रेड रेड किया इसलिए मैं परेशान हो कि यहां से दिली भी चली गई सब को छोड़के और उसने मुझे वहां भी परेशान किया वहां पर उस सब में इसकी भावी भी इन्वालव है उसके भाई मैंने उन सब को भी बताया पर उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया अगर मने अपने घरवालों को बताना चाहा लेकिन उसने मुझे फिर टोचर किया कि अगर तुने बताया तो तरह फोटो वाइल करेंगे और हर जेंगे फैला देंगे अच्छे साल से आपके साथ उत्पीड़न हो रहा है क्यों आपने आवाज ने उठाई आप उसने मेरे फोटो लिए वे थे और उन फोटो को दिखा के वो बोल रहा है कि मैं ब्लैक मिल करूंगा हर जेंगे दिखाऊंगा और फिर उसने मेरे भाई को मारने के भी धम की दिय परदों है मैं अपना सिटिविक बनीवाने के लिए उन अपना आ बात की कि मुझा बूर्स अरूराना है मेरे स्पोर्स में जरूरत थी तो जब मैंने बननी के लिए तया तिक है बन्वाएंगे अनला मैं अनले काकजात भ्य लिया जितनेiat से कह रहे है यह इसमें लगे उस किया और मेरे फोटो लिए उच्छे उजिन से आज तक ये सब होते आ रहे हैं इंतजार परधान जो इंतजार तियागी उसका भाई रिज्वान तियागी और जगी और उसकी भावी तरहना अच्छा आपका रिष्टा भी हुआ तक मेरा नावले में रिष्टा हुआ था वहा थाना सिविल लाइन में एक अभियोग पंदिक्रत हुआ है जिसमें रेप से रिलेटेट धाराएं भी लगाई गही है उसमें चार विक्तियों के खिलाफ जिनमें एक महिला को भी अभिक्त बनाया गया है और उनका सहीयोग बताया इस तरीके का एक आरोप लगाते हुए प्रदमे से समंदित जो विदिक करवाई है वो की जा रही है और विदिक परिक्षण के बाद विदिक करवाई की जाएगी उसमें नाम आया है और यह भी उसमें आया है कि जो प्लिता है वो पहले से आपस में रिलेशन में हैं दोनों परिवार जो है दूर के रिलेशन में हैं और रिलेशन के साथ साथ पहले से करीब दस वर्सों से एक दूसरे को जानते थे और पिछले चार-पांच वर्सों से उन लोगों का आपस में जानकारी है संबंध है मिलना जुलना है इसी दोरा ने परिक्षण किया जा रहा है परिक्षण के बाद ही विदिक करवई की जाएगी जैसे मैंने बताया ना कि पिछले